Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किसी कंप्यूटर को remote desktop के थ्रू Windows 10 में कैसे एक्सेस करते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं विंडोज़ का वर्जन आपको दिखा देता हूँ, मैं कौन सा वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन है हमारा ट्वेंटी एच टू। तो Windows 7 में या पीछे के जितने भी वर्जन हैं उसमें क्या होता था कि अगर हम remote desktop के थ्रू किसी लैन वाले कंप्यूटर को हम एक्सेस करते थे तो उसमें थोड़ा सा टीडियस मेथड था कि हम पहले remote desktop को इनेबल करते थे, फिर उसमें किसी यूज़र को परमिशन देते थे कि हाँ वो रिमोटली एक्सेस कर सकता है इस सिस्टम को या नहीं। तो वो थोड़ा सा लंबा मेथड था। और Windows 10 में क्या है कि अब बहुत ही आसान हो गया है। बस आपको कुछ नहीं करना, इस पर राइट क्लिक करके पहले आपको remote desktop को इनेबल करना होगा। तो प्रॉपर्टी में जाएंगे आप यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा remote desktop. ओके, इस पर क्लिक करेंगे, बस यहाँ पे आपको सिर्फ इनेबल करना है। ठीक है, सिर्फ आप इनेबल करेंगे और इस पे जैसे ही इनेबल करेंगे तो इस कंप्यूटर को जो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ, इस कंप्यूटर को आप नेटवर्क के थ्रू कहीं से भी नेटवर्क से अगर आप इसे कनेक्ट करना चाहते हैं रिमोटली तो वो हो सकता है। ठीक है, तो इस पे मैंने इनेबल कर दिया। और जिसे एक्सेस करना हो अगर उसका डिसेबल भी हो तो कोई बात नहीं, तो मैं इसे डिसेबल करता हूँ क्योंकि मैं दूसरे कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहता हूँ, तो उसमें मैंने इस चीज़ को इनेबल कर दिया है। ठीक है, तो अब क्या करना है आपको, इनेबल करने के बाद याद रहे जिसे एक्सेस करना है उसका ये remote desktop को इनेबल करना होगा। ठीक है, अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो आपका अगर डिसेबल भी हो तो भी कोई मतलब नहीं है, आपका काम करेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे remote desktop लिखता हूँ और यहाँ पे जिसे मैं एक्सेस करना चाहता हूँ उस कंप्यूटर का नाम है सिंटेक। ठीक है, मैं इससे यहाँ पे सिंटेक लिख के और कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ तो ये पासवर्ड मांग रहा है। उसका यूज़र नेम ये है, कंप्यूटर नेम भी यही है और यूज़र नेम भी यही है। अब इसका पासवर्ड डालना होगा, तो पासवर्ड मैं यहाँ से एंटर कर देता हूँ और मैं अगर रिमेंबर पे कर देता हूँ तो आगे से ये नहीं पूछेगा, तो मैं इसे रिमेंबर पर करके और ओके करता हूँ। ठीक है, तो एक चीज़ और ये कंफर्मेशन बोल रहा है, इसे भी आपको यस कर देना है और अगर इसे भी आपको बार बार नहीं देखना है तो इसे भी डोंट आस्क अगेन करके और इसे यस कर दें। जैसे ही आप करेंगे तो आपका ये दूसरा कंप्यूटर यहाँ पे आ गया। ठीक है, आप देख सकते हैं ये दूसरे का कंप्यूटर का दिख रहा है यहाँ पे। तो अब यहाँ से डिस्कनेक्ट करने के लिए क्या है, अगर मैं फिर से यहाँ पे पावर पे आके डिस्कनेक्ट करता हूँ तो हमारा ये जो है दूसरा कंप्यूटर डिस्कनेक्ट हो गया। और फिर से हम आ गए लोकल कंप्यूटर पे। ओके, अब फिर से अगर हम इसे एक्सेस करें तो आप देखना इस बार पासवर्ड वगैरह कुछ नहीं मांगेगा ये। देखें, ये डायरेक्ट एक्सेस हो गया, ठीक है, ना ही हमसे पासवर्ड मांगा, ना ही वो कंफर्मेशन पूछा। तो अब मैं इसकी प्रॉपर्टी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देख सकते हैं रिमोट, यहाँ पे मैंने सिर्फ इसे इनेबल करा बस, और कुछ नहीं किया, ठीक है। और जिससे मैं एक्सेस कर रहा हूँ उसका आप देख सकते हैं remote desktop ये बंद किया हुआ है, ठीक है। यानी कि जिसे एक्सेस करना है सिर्फ उसी को आपको इनेबल करना है, और जिसके थ्रू आप एक्सेस कर रहे हैं जिस मशीन से, उसमें आपको अगर डिसेबल भी है तो भी वो एक्सेस कर सकता है दूसरे को, ठीक है। तो इसे भी डिस्कनेक्ट करता हूँ मैं यहाँ से। यहाँ से भी आप डिस्कनेक्ट कर सकते हैं या डायरेक्ट यहाँ से भी कट कर सकते हैं। तो ये मैंने कर दिया कट। तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.